Hello everyone, welcome to Tashu Academy banking and law. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये वीडियो है जनरल अवेयरनेस का जो रिलेटेड है आपके बैंकिंग इंडस्ट्री से, बेनिफिट करेगा आपके IBPS LAW/RAJBHASHA OFFICER Scale I के लिए और राजभाषा अधिकारी के लिए। तो पहली क्लास है और इसमें आगे जो भी क्लास होगी उसमें रिवीजन क्लास आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके जो इंपॉर्टेंट आपकी स्कीम है उनके बारे में भी और जितने भी स्टैटिक और बैंकिंग अवेयरनेस हैं वो भी आपको इस वीडियो के क्लास में एक एक करके मिलेंगे। तो आज के इस वीडियो में हमने लिया है एक स्कीम को, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसके बारे में इस बार कुछ काफ़ी चेंजेस किए गए हैं तो उसी के बारे में इस क्लास में डिस्कस करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर अगर आज नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो इस जनरल अवेयरनेस की क्लास में जो रिलेटेड है बैंकिंग इंडस्ट्री से, उनमें हमने एक स्कीम को लिया है जिसका नाम है सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम 2023, ठीक है। इसमें काफ़ी चीज़ें अपडेट हुई हैं और ये क्वेश्चन जो है पूछा गया था अभी इसी वीक एसबीआई पीओ मेंस का पेपर हुआ था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। तो आने वाले जो भी एग्जाम हैं उस पर ज़रूर, क्योंकि इसमें चेंजेस हुए हैं और इससे चेंजेस जो है वो पूछे जाते हैं हमेशा। तो आगे देखते हैं क्या चेंजेस इसमें हुए हैं। यहाँ पर इस स्कीम के बारे में सबसे पहले जान लीजिए। इस स्कीम का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 8.2% इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है। टेन्योर इनका जो है वो 5 ईयर है और मिनिमम डिपॉजिट है जो इनका 1000 रुपीज, यानी अगर आप अकाउंट ओपन करते हो, ठीक है, ये सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम का, उसमें जो मिनिमम डिपॉजिट है वह है 1000 और मैक्सिमम डिपॉजिट जो है वो है 30 लाख रुपीज, ठीक है। ये अर्लियर था 15 लाख, अब इसे बढ़ाकर 30 लाख रुपए कर दिया गया है। और ये इफेक्टिव कब से होगा? 1 अप्रैल 2023 से इफेक्टिव है, इसी को चेंज किया गया है। अगर ये बात करते हैं हम लोग सीनियर सिटीजन सेविंग स्कीम के बारे में, इस स्कीम में मैक्सिमम डिपॉजिट कितना है, तो अब जो है मैक्सिमम डिपॉजिट है 30 लाख रुपीस, अर्लियर कितना था 15 लाख। दोनों याद रखिएगा, क्वेश्चन कोई भी पूछा जा सकता है। मिनिमम डिपॉजिट कितना है 1000 रुपीज, टेन्योर कितना है 5 ईयर और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आप याद रखिएगा 8.2% है। अगर इंडिविजुअल कोई है वो अकाउंट ओपन करना चाहता है तो उसकी एज जो है 60 ईयर्स होनी चाहिए और अगर कोई रिटायर्ड पर्सन है उनकी एज 55 ईयर्स होनी चाहिए, ये भी आप लोग याद कर लीजिएगा। इस स्कीम में पहले स्पाउस को अलाउड नहीं किया गया था, लेकिन इस बार जो है जब चेंज हुए हैं तो स्पाउस जो होते हैं, ठीक है, उनको भी इस स्कीम में अलाउ कर दिया गया है। और जो ये रिटायरमेंट वाली एज है 55, ये कब ओपन हो सकता है, तो account can be open within 3 month of the retirement receipt. जो रिसीट रिसीप्ट आपको होता है ना, जब रिटायरमेंट आप रिटायर होते हैं तो वो रिसीट से आपको 3 मंथ के अंदर अंदर अगर आप ये स्कीम लेते हैं तो ये जो है आपका 3 मंथ, ये पहले 1 मंथ था, अब ये चेंज कर कर 3 मंथ कर दिया गया है। इतने चेंजेस हैं, इंपॉर्टेंट आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है, टेन्योर है, मिनिमम डिपॉजिट और मैक्सिमम डिपॉजिट, ये याद रखिएगा, ठीक है। ये एज सिक्सटी, 60 ईयर और 55 ईयर याद रखिएगा, स्कीम का नाम याद रखिएगा। और इफेक्टिव कब हुआ है ये 15 लाख टू 30 लाख 1 अप्रैल 2023 से। तो ये इतने इंपॉर्टेंट है इस स्कीम में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all, thank you for watching.